स्वागत है आपका IndiaTV में, मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य। बुलेटिन की शुरुआत बड़ी खबर के साथ। gyanvapi case में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू हो गई है। तीन जजों की बेंच मामले की सुनवाई कर रही है। सुप्रीम कोर्ट में शिवलिंग के संरक्षण की मांग वाली याचिका पर सुनवाई हो रही है। आज सुप्रीम कोर्ट ज्ञानवापी मामले में विशेष पीठ का भी गठन करेगा। वहीं बड़ी खबर वाराणसी से भी है, जहां जिला अदालत में आज सुनवाई टल गई है। मामले की अगली सुनवाई जिला अदालत में 5 दिसंबर को होगी। जिला अदालत में मां श्रृंगार गौरी की रोजाना पूजा के अधिकार को लेकर याचिका दायर की गई थी। सुप्रीम कोर्ट से हमारे साथ अभय पराशर जुड़े हुए हैं, सीधे उनके पास चलेंगे। अभय, क्या ताजा जानकारी अभी तक, अभी तक आ, क्या खबर निकलकर सामने आ रही है? सुनवाई थोड़ी देर पहले शुरू हुई है।
आ, देखिए बिल्कुल विवेक, इस वक्त सुनवाई चल रही है और जो वकील रंजीत हैं उनकी तरफ से लगातार जो दलीलें हैं वो दी जा रही हैं। सबसे पहले जो पुरानी जब 17 मई को जब अंतरिम आदेश में ज्ञानवापी परिसर में शिवलिंग को संरक्षित देने की बात कही गई थी, उस बात को बताया है और अब कोर्ट से ये गुहार लगाई है वकील रंजीत कुमार ने कि जो अंतरिम आदेश सुप्रीम कोर्ट ने दिया था, जिसके अंदर शिवलिंग के संरक्षण उसकी सुरक्षा को लेकर जो आदेश दिया गया था, उस आदेश को सुरक्षित रखने के आदेश को बढ़ा दिया जाए। ये अभी जो दलील है, जो मांग है वो की जा रही है। जो हिंदू पक्ष है उनकी तरफ से वकील रंजीत कुमार कोर्ट से ये गुहार लगा रहे हैं कि 12 तारीख यानी कि कल 12 नवंबर को जो जो मियाद पूरी हो रही है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 17 मई को यह आदेश दिया गया था कि जो जहां पर कथित शिवलिंग मिली है उस पूरे एरिया को संरक्षण में रखा जाए, सुरक्षित रखा जाए, उसको बढ़ाने की मांग की है। तो इस वक्त सुनवाई लगातार सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल रही है। विवेक,
अब इसमें मुस्लिम पक्ष ये कह रहा है कि जो शिवलिंग मिला उसके संरक्षण से उन्हें कोई परेशानी नहीं है, अगर हिंदू पक्ष ये चाहता है तो मुझे लगता है बहुत ज्यादा इसमें दलील की आवश्यकता दोनों पक्षों की तरफ से पड़ेगी।
देखिए बिल्कुल, क्योंकि मुस्लिम पक्ष ने कहा है कि उन्हें कोई किसी तरह की समस्या नहीं है, अगर क्योंकि जो शिवलिंग जो शिवलिंग का एरिया था जहां पर शिवलिंग मिली थी उसके संरक्षण और उसकी सुरक्षा का जो ऑर्डर था उसे आगे बढ़ाया जाता है। और यही बात है कि जो हिंदू पक्ष है वो भी पूरी तरीके से आश्वस्त है कि आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो समय सीमा है उसे आगे बढ़ा दिया जाएगा मुस्लिम कमेटी की तरफ से, क्योंकि पहले यह कहा गया था कि जो एडवोकेट रंजीत जो लगातार अपनी दलीलें दे रहे हैं, उन्होंने ये भी कहा था कि बारह सितंबर को मस्जिद कमेटी की आपत्ति अर्जी को कोर्ट ने खारिज कर दिया था और उसके खिलाफ मस्जिद जो मस्जिद पक्ष की याचिका है वो अभी हाईकोर्ट में लंबित है। अभी मस्जिद कमेटी की तरफ से वकील जो हुजैफा हैं, हुजैफा अहमदी, उन्होंने कहा है कि हमारी याचिका अभी प्रभावी नहीं हुई है। तो जहां तक संरक्षण की बात है उसमें कहीं ना कहीं क्योंकि मुस्लिम पक्ष भी आ, मुस्लिम पक्ष का साफ तौर पे कहना है कि उन्हें किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, अगर संरक्षण और सुरक्षा को लेकर अगर अपना सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है उसकी तारीख को आगे बढ़ाता है, उसको और आगे बढ़ा दिया जाता है। तो अब देखना यही है कि सुप्रीम जो एक बेंच बैठी है तीन स्पेशल जज की, वो दोनों की बातों को सुनकर क्या फैसला सुनाते हैं।
बिल्कुल, गौनिका भी हमारे साथ जुड़ रही है, उनके पास चलेंगे। गौनिका, कहा यह जा रहा है कि आज विशेष पीठ का भी गठन होगा, इस बारे में क्या जानकारी है आपके पास?
देखिए, विशेष पीठ का गठन नहीं हुआ क्योंकि ये पहले से ही एक विशेष पीठ है जिसमें कि जस्टिस चंद्रचूड़, जस्टिस नरसिम्हा और जस्टिस सूर्यकांत हैं। और क्योंकि ये बेंच पहले से सुनवाई कर रही थी और इसीलिए कोर्ट ने कल ये कहा था कि जो तीन जजेस की बेंच पहले सुनवाई कर रही थी जिसमें खुद सीजेआई मौजूद थे, वही बेंच इस मामले की सुनवाई कर रही, तो अलग से कोई बेंच का गठन नहीं होगा क्योंकि ये पहले से स्पेशल बेंच है। जहां तक सुनवाई की बात है, सुनवाई इस वक्त चल रही है कोर्ट में, जिसमें लगातार ये कहा जा रहा था कि एंट्रीम प्रोटेक्शन जो दिया गया था आठ हफ्ते का, जब मई में डिसीजन आया था तो उसको बढ़ा दिया जाए और उसी को लेकर हिंदू पक्ष तो ये कह रहा है कि एंट्री प्रोटेक्शन को बढ़ाया जाए, मुस्लिम पक्ष का भी ये कहना है कि उन्हें भी इस पर कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन अब इस पूरे एसएलपी में भी कई नई बातें सामने आ रही है, क्योंकि देखिए जो मुख्य पिटीशन फाइल हुई थी वो जो एडवोकेट कमिश्नर की जो रिपोर्ट थी उसको चैलेंज करने को लेकर हुई थी, जिस पर जो हिंदू पक्ष है वो ये कह रहा है कि अब ये जो पिटीशन है वो इंफ्रक्चर्स हो जाती है, लेकिन उस पर मुस्लिम पक्ष आपत्ति जता रहा है कि ये इंफ्रक्चर्स नहीं हो जाती है, अभी भी उनकी पिटीशन जो है वो स्टैंड आउट होती है। अभी इस पूरे मामले पर आगे सुनवाई चल रही है जिसमें सीजेआई ये कह रहे हैं कि क्या आप ये मांग कर रहे हैं कि बाकी के जो सूट्स हैं उनको भी डिस्ट्रिक्ट जज में ट्रांसफर, डिस्ट्रिक्ट जज के पास ट्रांसफर कर दिया जाए। आ, क्या हम सारे सूट जो आप चाह रहे हैं कि जो सिविल जज के पास अभी चल रहे हैं, यानी कि देखिए डिस्ट्रिक्ट जज के पास पहले से सुनवाई चल रही है जो सुप्रीम कोर्ट ने ट्रांसफर किया, लेकिन अभी भी कई ऐसे सूट्स हैं जो कि सिविल जज के पास चल रहे हैं, जिस पर यह कहा जा रहा है कि क्या आप उनको भी चाहते हैं कि इस पूरे मामले को भी डिस्ट्रिक्ट जज के पास जो बाकी के सूट्स छोटे मोटे सूट चल रहे हैं उनको भी डिस्ट्रिक्ट जज के पास ट्रांसफर कर दिया जाए, जिस पर मुस्लिम पक्ष की तरफ से जवाब दिया जा रहा है। इसके अलावा सीजेआई की तरफ से ये कहा जा रहा है कि जो विष्णु जैन है, यानी कि जो हिंदू पक्ष के वकील हैं, वो ये परमिशन चाह रहे हैं कि जो उन्होंने इंटरवेंशन एप्लीकेशन फाइल की है वो उसको विड्रॉ करना चाहते हैं, so as to enable the applications to move district जज for consolidation of suits, accordingly IA is disposed of. जो इंटरवेंशन एप्लीकेशन फाइल की गई थी वो डिस्पोज ऑफ हुई है, लेकिन अभी इस पूरे मामले पर सुनवाई लगातार चल रही है, जिस पर कोर्ट अभी देख रहा है कि क्या वो इंटरिम प्रोटेक्शन को आगे बढ़ाया जाना है या फिर नहीं बढ़ाया जाना है, क्योंकि अभी इस पूरे मामले पर जो कहा जा रहा था मुस्लिम पक्ष की तरफ से कि उनको भी कोई आपत्ति नहीं है। फिलहाल जजेस के बीच में डिस्कशन चल रहा है, इस पूरे मामले पर फैसला कुछ ही देर में आ जाएगा।
जी बिल्कुल, तो इंतजार करना हो, कुछ देर में फैसला आएगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से हमारे साथ अभय पराशर लगातार जुड़े हुए हैं। अभय, क्या ताजा जानकारी आपके पास फिलहाल सुप्रीम कोर्ट से?
देखिए, बिल्कुल अभी जो हिंदू पक्ष है, हिंदू पक्ष की तरफ से लगातार ये गुहार लगाई जा रही है कि इस फैसले को आगे बढ़ा दिया जाए, जिसमें जहां पर शिवलिंग मिली थी उस एरिया को संरक्षण और सुरक्षा की जो बात, जो मियाद जो कल खत्म हो रही है उसको आगे बढ़ाने की बात है। अब जजेस जो है वो आपस में बात कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से गौनिका ने बताया जो दूसरे जो इस पूरे कई सारे मामले चल रहे हैं जिसके अंदर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर ट्रांसफर करने की जो बात है वो भी इसके अंदर पूछी गई है। तो फिलहाल डिस्कशन चल रहा है, लेकिन जहां तक सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिस मामले की सुनवाई थी जिसमें यह कहा गया था कि 17 मई का जो आदेश था जहां पर कथित शिवलिंग के संरक्षण को जो जिसकी मियाद खत्म हो रही है उसे आगे बढ़ाने को लेकर कहीं ना कहीं, क्योंकि जो मुस्लिम पक्ष है वो भी अपनी सहमति जता रहा है, तो उम्मीद यही की जा रही है कि बहुत जल्द इस पूरे मामले के अंदर जजेस अभी आपस में बात कर रहे हैं और बहुत जल्द इसको लेकर फैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सुनाया जा सकता है। विवेक।
बिल्कुल, और जिस तरह की दलील दी जा रही है, जो बातें गौनिका लगातार बता रही है अभय, मुझे लगता है कि दोनों पक्ष की तरफ से एक तो इस बात पे सहमति है कि अगर शिवलिंग की जो संरक्षण का आदेश है उसको जारी रखा जाए तो इससे किसी को परेशानी नहीं है। अभय।
देखिए, बिल्कुल मुस्लिम पक्ष की तरफ से जब ये बात कही गई थी कि अगर जो संरक्षण वाला आदेश है उसे आगे बढ़ाया जाता है तो उसे कोई, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अभी कोर्ट के अंदर अगर हम बात करें तो कोर्ट ने वही कहा है कि दूसरे सूट जो चल रहे हैं वाराणसी की सिविल कोर्ट में जो चल रहे हैं, क्या उन्हें डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाए। इसको लेकर भी डिस्ट्रिक्ट जज के समक्ष अर्जी दाखिल करें। डिस्ट्रिक्ट जज आगे तय करेंगे कि सभी याचिकाओं के साथ एक साथ सुनवाई हो या नहीं हो। यानी कि जो जहां तक संरक्षण की बात है उसको लेकर तो कहीं ना कहीं सहमति मुस्लिम पक्ष की तरफ से भी बन रही थी, लेकिन इसके अंदर क्योंकि अलग-अलग जो सूट चल रहे हैं उसको लेकर जो सिविल कोर्ट में जो कुछ सूट दाखिल है उसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ट्रांसफर करने को लेकर उन जज के समक्ष अर्जी जो है वो दाखिल की जाए, ये बात कही जा रही है। और फिर डिस्ट्रिक्ट जज ये तय करें कि सभी याचिकाओं को एक साथ सुनेंगे या नहीं सुनेंगे। इसको लेकर अभी फिलहाल आपस में बात हो रही है। और जहां तक संरक्षण के आदेश को आगे बढ़ाने की बात है उसमें क्या कुछ फैसला होगा उसके लिए अभी कुछ और वक्त का इंतजार करना होगा।
जी।
हालांकि सहमति तो मुस्लिम पक्ष की तरफ से भी इसके अंदर जरूर दिखाई दे रही है, वो भी अपनी ये बात कह रहे हैं कि उन्हें इससे कोई आपत्ति नहीं है।
जी
और अब उम्मीद यही की जा रही है कि बहुत जल्द संरक्षण के आदेश को लेकर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई ना कोई फैसला सुनाया जाएगा।
बिल्कुल अभय, क्या इस पर भी फैसला आ सकता है कि जितने सूट इस मामले में दाखिल हुए हैं, जितनी भी याचिका लगी है, सबको जिला अदालत के पास ट्रांसफर कर दिया जाए? अगर सुप्रीम कोर्ट ये फैसला लेता है तो इसका क्या परिणाम होगा, इसकी इसका क्या असर होगा इस पूरे केस पर?
देखिए, हालांकि इस बात को लेकर आपस में जो जजेस की बेंच है वो आपस में बातचीत कर रही है। हालांकि उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह जरूर कही गई है कि क्या जो बाकी के सूट हैं उन्हें सिविल कोर्ट से डिस्ट्रिक्ट जज में, डिस्ट्रिक्ट जज की कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया जाए। इसको लेकर यह कहा गया है कि डिस्ट्रिक्ट जज तय करें कि सभी याचिकाओं की एक साथ सुनवाई होगी या नहीं होगी। इसको लेकर अभी बातचीत चल रही है कि आ, क्या इनको सभी जो सारे केसेस हैं उनकी एक साथ सुनवाई होनी है या नहीं होनी है, इसका फैसला डिस्ट्रिक्ट जज करेंगे। तो इसको लेकर भी अभी जजों की आपस में बातचीत चल रही है। उसी के बाद यह साफ हो पाएगा कि जो आ, जो बाकी के सूट हैं, जो कि सिविल सूट हैं, क्या उन्हें भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है, यह देखने वाली बात होगी।
बिल्कुल, सुनवाई लगातार चल रही है और कहा अभय ये भी जा रहा है कि थोड़ी देर में फैसला आ सकता है।
देखिए, बिल्कुल फैसले की उम्मीद बहुत जल्द इसके अंदर आने की उम्मीद है। उसकी वजह यही है कि हिंदू पक्ष ने अपनी तरफ से साफ तौर पे ये दलील दी है और जो जो अपनी याचिका जब यहां पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर पहुंचाई थी उसमें साफ तौर पे यह कहा गया था कि संरक्षण को लेकर जो वहां पर कथित शिवलिंग मिली थी उसकी सुरक्षा बेहद जरूरी है, उसकी मियाद खत्म हो रही है, क्योंकि अभी पूरा मामला जो है वो लंबित है कोर्ट के अंदर। इसी वजह से उस पूरे एरिया में जिस तरीके से जो आदेश दिया गया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, वैसा ही वहाँ की जो सुरक्षा है उसी तरीके से रहे, उस सुरक्षा को आगे बढ़ा दिया जाए, क्योंकि उस पूरे एरिया पर ही आगे की पूरी की पूरी जांच जो है वो निर्भर करती है। दलील ये भी दी गई थी जब याचिका लगाई गई थी कि जिस तरीके से जब देखा गया था कि वजूखाने में से जब पानी निकाला गया था, वहां पर जांच की जा रही थी, तो जिस तरीके से शिवलिंग पर जो कथित शिवलिंग है उस पर कुछ चोट के निशानों का दावा किया गया था, तो इस बात को लेकर अपनी चिंता जाहिर की थी हिंदू पक्ष ने और उन्होंने यही कहा था कि जब तक इस पूरे मामले की सुनवाई लंबित है तो संरक्षण और सुरक्षा जो है वो लगातार की जाए और इस जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था उसे आगे बढ़ा दिया जाए। हालांकि इसको लेकर मुस्लिम पक्ष की तरफ से भी देखिए अगले आदेश तक शिवलिंग वाली जगह जो है वो संरक्षित रखी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बड़ा फैसला ये आ गया है। अभी अभी ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से खबर आई है कि हिंदू पक्ष को बड़ी राहत मिली है और अगले आदेश तक सुप्रीम कोर्ट का आदेश बरकरार रहेगा, यानी कि जो मियाद थी उसे आगे बढ़ा दिया गया है। अगला आदेश यानी कि सुप्रीम कोर्ट में आगे जब भी अब, अब इस पूरे मामले की सुनवाई चल रही है, लेकिन
बिल्कुल अभय, आप इस वक्त की बड़ी खबर दे रहे हैं। बड़ी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने शिवलिंग के संरक्षण की बात आगे बढ़ाई है और कहा है कि जब तक इस मामले में सुनवाई चल रही है इस शिवलिंग का संरक्षण होना चाहिए। तो बड़ी खबर है इस वक्त की। अभय, एक बार फिर से बताएं दर्शकों को सुप्रीम कोर्ट ने क्या आदेश दिया इस मामले में?
देखिए विवेक, बहुत जल्द जो हिंदू पक्ष के वकील हैं वो भी सुप्रीम कोर्ट के बाहर आ जाएंगे। हलचल यहां पर शुरू हो गई है। बड़ी खबर इस वक्त सुप्रीम कोर्ट से यही है कि सुप्रीम कोर्ट ने ज्ञानवापी परिसर में मिले शिवलिंग के संरक्षण और उसकी सुरक्षा को लेकर अंतरिम आदेश को आगे बढ़ा दिया है।
जी ठीक है, बढ़ा दिया है।
यानी कि
ठीक है, गौनिका के पास एक बड़ी खबर आ रही है, अपडेट आ रहा है उनके पास चलेंगे। गौनिका, क्या बड़ी खबर है आपके पास?
बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने जो अंतरिम आदेश पहले जारी किया हुआ था, जो 20 मई का आदेश था जिसमें ये कहा गया था जो शिवलिंग वाली जगह है उसको प्रोटेक्शन दिया जाए, अब उस प्रोटेक्शन को अगले आदेश तक आगे बढ़ा दिया गया है। यानी कि जब तक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई अगला आदेश, कोई अगली सुनवाई नहीं होती है, तब तक उस जगह को वैसे ही महफूज रखा जाएगा जैसा कि पिछले कुछ महीनों से रखा जा रहा है। यानी कि उस जगह तक कोई भी आम व्यक्ति नहीं जा सकता है, सिर्फ और सिर्फ वो पूरा जो एरिया है वो डीएम के आदेश के तहत ही, डीएम के, के निर्देश, डीएम की ऑब्जर्वेशन के अंडर वो कि स्पेशल फोर्सेस के प्रोटेक्शन में ही रहेगा। और इसके अलावा जो एसएलपी मुख्य तौर पर ये चल रही थी, देखिए जो मुख्य जो याचिका थी वो इस पूरे मामले पर ये थी कि जो एडवोकेट कमिश्नर ने अपनी रिपोर्ट फाइल की है उसके आधार पर उस जगह उस, उस रिपोर्ट को चैलेंज किया गया था। उसी एसएलपी पर अभी काउंटर एफिडेविट फाइल नहीं किया गया हिंदू पक्ष की तरफ से। उस काउंटर एफिडेविट को अगले तीन हफ्ते में फाइल करने के लिए कहा है ताकि इस पूरे मामले पर सुनवाई भी आगे जल्द से जल्द हो पाए। अभी फिलहाल इस पूरे मामले पर सुनवाई आखिर मई में हुई थी, उसके बाद इंटरिम प्रोटेक्शन के लिए कोर्ट का रुख किया गया, लेकिन अब कोर्ट ने अंतरिम आदेश तो जारी कर दिया है इसको लेकर, ताकि यानी कि अगला जो भी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी या जो भी अगला आदेश आएगा तब तक उस जगह को वैसे ही महफूज रखा जाएगा। पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवानों की वहां पर तैनाती रहेगी, वहां पर कोई भी आम व्यक्ति नहीं जा सकता है, सिर्फ और सिर्फ फोर्सेस के ऑब्जर्वेशन के अंडर ही वो जगह रहेगी। और इसके अलावा जो मुख्य तौर पर ये एसएलपी थी, जो पिटीशन थी, उस पर अब ये कहा गया है कि अगले तीन हफ्ते में जवाब दाखिल करना होगा और जो रिजॉइंडर है वो दो हफ्ते में दाखिल करना होगा। यानी कि अब हिंदू पक्ष इस पूरे मामले को सुप्रीम कोर्ट में भी ज्यादा लंबा नहीं लटका सकता है, उनको भी अपना जो पक्ष है वो सुप्रीम कोर्ट में रखना होगा और तीन हफ्ते के अंदर उनको टाइम दिया गया है, तीन हफ्ते में इस पूरे मामले में काउंटर एफिडेविट फाइल करना है और इसके साथ साथ दो हफ्ते में रिजॉइंडर फाइल करना है। तो जिस पिटीशन, जिस मांग के लिए हिंदू पक्ष सुप्रीम कोर्ट गया था कि उनको कि उस जगह को का जो इंटर प्रोटेक्शन दिया गया था उसको आगे बढ़ा दिया जाए, वो तो बढ़ाया जा चुका है। लेकिन उसके साथ साथ अब ये कहा गया है कि इस पूरे मामले पर जो मुस्लिम पक्ष की मुख्य तौर पर पिटीशन थी उस पर अब काउंटर एफिडेविट भी हिंदू पक्ष को फाइल करना होगा, ताकि इस पूरे मामले पर जब तीन हफ्ते का जो कोर्ट ने वक्त दिया है, जब उसके बाद सुनवाई होती है तब इस पूरे मामले पर किसी तरीके का कोई कोर्ट कोई आगे फैसला ले पाए। लेकिन फिलहाल आगे कोई कोई तारीख नहीं दी गई है कि कब इस
आपको मिली है, जो संरक्षण की बात है उसे आगे बढ़ा दिया गया है।
जी देखिए, बहुत बड़ी राहत है डेफिनेटली, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट ने 20 मई और 17 मई को ऑर्डर किया था शिवलिंग के एरिया को प्रोटेक्ट करने के लिए, सुप्रीम कोर्ट ने आज उसे एक्सटेंड कर दिया टिल फर्दर ऑर्डर्स। तो ये बहुत बड़ी राहत है और डेफिनेटली अब आगे जो सूट है उसमें हम आगे अपनी बात रखेंगे।
देखिए, जो संरक्षण की बात थी उसको लेकर अब कब क्या कुछ कोर्ट के अंदर आदेश, क्या को आदेश दिया गया?
कोर्ट ने सिर्फ ये कहा है कि संरक्षण का जो हमारा आदेश।
हमारे साथ एडवोकेट विष्णु शंकर जैन हैं, उनसे हम बात करते हैं।
देखिए, विष्णु शंकर जैन जो है वो अभी अभी सुप्रीम कोर्ट से बाहर आए हैं और उनका साफ तौर पे ये कहना है कि आ, अगले यानी कि एक राहत जो है वो मिली है, क्योंकि अगले आदेश तक या कि यानी कि अगली सुनवाई जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर होगी तब तक जो मियाद थी उसे आगे बढ़ा दिया गया है। यानी कि जहां पर ज्ञानवापी में जहां पर कथित शिवलिंग मिली थी उस पूरे एरिया की उसी तरीके से सुरक्षा रहेगी। पैरामिलिट्री फोर्सेस जिस तरीके से उस पूरे एरिया में किसी को भी आने जाने की इजाजत नहीं थी, सिर्फ प्रशासन के लोग वहां पर जा सकते थे या फिर जो लोग वहां पर जांच कर रहे थे वही जा सकते थे।
जी।
और इसको लेकर जो हिंदू पक्ष की तरफ से विष्णु शंकर जैन जो कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद थे, हिंदू पक्ष की तरफ से उन्होंने आकर यही बताया है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से साफ तौर पर यह आदेश दिया गया है कि उस स्थान की सुरक्षा संरक्षण जो है उसे आगे बढ़ा दिया गया है जब तक अगली सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में इस पूरे मामले की नहीं होती है।
अभय, आप चूंकि सुप्रीम कोर्ट पर मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट का आदेश क्या आया ये भी बताएं एक बार, और विष्णु शंकर जैन से आपने बातचीत की है वो भी एक बार विस्तार से दर्शकों को बताएं।
देखिए बिल्कुल, हालांकि हम दोबारा एक बार बात करने की कोशिश करेंगे जो कि हिंदू पक्ष की तरफ से आ, सुप्रीम कोर्ट के अंदर वकील मौजूद थे विष्णु शंकर जैन, उन्होंने बाहर आके साफ तौर पे यह बात कही है कि गुरुवार को उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो कि जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनकी सदस्यता के अंदर जो स्पेशल जज की बेंच थी उनके सामने ये याचिका लगाई थी कि 17 मई का जो आदेश था जिसके अंदर जहां पर कथित शिवलिंग मिली थी उसकी सुरक्षा और संरक्षण को लेकर जो मियाद है वो खत्म हो रही है, उसे आगे बढ़ा दिया जाए। और उसी को लेकर गुहार लगाई गई सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें कहा गया कि उस जो फैसला था सुप्रीम कोर्ट का उसकी तारीख को आगे बढ़ा दिया जाए। और इस पूरे मामले के अंदर मुस्लिम पक्ष की तरफ से भी विवेक कोर्ट के अंदर कहीं ना कहीं आपस में सहमति बनती हुई नजर आई और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा ये आदेश सुनाया जिसमें कहा गया कि अगली सुनवाई तक, जो कि सुप्रीम कोर्ट में अगली जब सुनवाई होगी तो एक कहीं ना कहीं अंतरिम राहत जो है वो दी गई है, जिसमें यह कहा गया है कि उस स्थान की यानी कि जहां पर कथित शिवलिंग मिली थी उसमें उसी तरीके से सुरक्षा रहेगी जैसे कि पहले सुप्रीम कोर्ट ने जो आदेश दिया था उस हिसाब से वहां पर सुरक्षा कर दी गई थी।
जी।
किसी के आने जाने की वहां पर अनुमति नहीं होगी, कोई भी आम शख्स वहां पर नहीं जा सकता, सिर्फ प्रशासन के लोग जा सकते हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस वहां पर पहले की तरह 24 घंटे तैनात रहेगी।
जी।
तो हिंदू पक्ष की तरफ से जो वकील हैं वो इस वक्त यहां पर मौजूद हैं, कुछ और भी वकील यहां से निकलकर जो बाहर आए हैं उनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे।
जी।
फिलहाल विष्णु शंकर जैन से हमने बात की जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट का आदेश हमें बताया और साफ तौर पर यह कहा कि ज्ञानवापी में जो वो स्थान है जहां पर कथित शिवलिंग मिली थी वहां पर सुरक्षा व्यवस्था अब वैसे ही रहेगी, आगे उसे उसी तरीके से बढ़ाया गया है।
जी। जी। बिल्कुल अभय, आप हमारे साथ बने रहिए, गौनिका आप भी हमारे साथ बने रहिए। सबसे पहले ब्रेकिंग न्यूज IndiaTV ने आप तक पहुंचाई। ज्ञानवापी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अगले आदेश तक शिवलिंग को सुरक्षित रखने का आदेश दिया है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।